हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है Mutual funds एवं अदर्स फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। sip में Joint अकाउंट होल्डर्स कितने भी हो सकते हैं, या sip में Joint, क्या sip Joint अकाउंट में भी की जा सकती है? आज के वीडियो में मेरे दो तीन टाइटल देखिए आपको मिलेंगे, जबकि मेरा कहने का उद्देश्य यह है, कई लोगों के हमारे पास फ़ोन भी आए, कमेंट बॉक्स में भी काम कमेंट्स किया गया है कि एक वीडियो इस पे भी रिलीज़ करिए कि क्या sip या mutual Fund Joint रूप से लिए जा सकते हैं। तो इसका उत्तर है हाँ, लिए जा सकते हैं। कितने मैक्सिमम हो सकते हैं इसके विषय में हम आगे बात करेंगे। देखिए, Mutual funds होते क्या हैं इसके विषय में सभी लोगों को जानकारी है कि Mutual Fund निवेश करने का एक स्मार्ट माध्यम है, मीडियम है। इसमें आप सभी लोग जो है छोटा-छोटा पैसा इकट्ठा करते हैं और किसी कंपनी को देते हैं, फिर उस फंड्स को जो है एक प्रोफेस-, प्रोफेशनल्स जिसको फंड मैनेजर करते हैं वो मैनेज करता है। और हम लोग छोटे-छोटे निवेशक होते हैं जो कि 1 लाख, 2 लाख या हज़ार, दो हज़ार की sip करते हैं। अगर एच एन आई क्लाइंट्स है तो वो करोड़ों रुपए में इन्वेस्टमेंट करते हैं, नहीं तो लाखों में ही करते हैं। फिर जब इससे एक पूरा जो फंड्स इकट्ठा होता है उसको बोलते हैं असेट मैनेज, उसको बोलते हैं AUM, asset under management company. क्या बोलते हैं? Asset under management company, AUM. उस सारे पैसे को फंड्स मैनेजर जो एक प्रोफेशनल है वो मैनेज करता है और इन्वेस्टमेंट करता है, अलग-अलग stocks में लगाता है। तो अब इन्वेस्टर्स के हित में यह देखना होता है कि एक इन्वेस्टर्स अगर है वो चाहता है कि हम जो फोलियो क्रिएट करें या जो इन्वेस्टमेंट करें, हम 3 भाई हैं या 4 भाई हैं, चारों भाइयों के नाम से एक ही हो। अगर हमने कोई भी एक Mutual Fund की एक स्कीम ली है तो उसको कितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग एक साथ एक ही स्कीम ले सकते हैं। फोलियो नंबर एक ही हो, उसमें कितने लोग हो सकते हैं, इसको बोलते हैं Joint अकाउंट होल्डर। कितने Joint मेंबर्स हो सकते हैं, होल्डर्स हो सकते हैं, Joint होल्डर्स कितने हो सकते हैं एक फोलियो में। तो एक फोलियो में वर्तमान समय में जो अपने यहाँ नियम है सेबी के द्वारा, क्योंकि Mutual Fund को सेबी ही गवर्न करता है, तो एक फोलियो में जो है आप मैक्सिमम 3 लोग हो सकते हैं, 3 होल्डर्स हो सकते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड। वो पति पत्नी भी हो सकते हैं, बाप बेटे भी हो सकते हैं, भाई भाई भी हो सकते हैं, बहन बहन भी हो सकते हैं, भाई बहन भी हो सकते हैं, लेकिन 3 से ज़्यादा इनकी संख्या नहीं हो सकती है। अगर 3 लोग हैं तो ये एक ही उसमें कर सकते हैं। अब दूसरा सवाल ये होता है कि अगर मान लीजिए किसी ने इंडिविजुअली अपना जो है इन्वेस्टमेंट कर दिया, मिस्टर राम है, इन्होंने अपना एक Mutual Fund की एबीसी कंपनी में X Y Z fund select किया और इसका 1 2 3 नंबर फोलियो जनरेट हुआ। फोलियो का नंबर है 1 2 3।
उसमें इन्होंने अपने सिंगल नाम से मिस्टर राम के नाम से इन्वेस्टमेंट किया, लेकिन जो इनका बैंक में अकाउंट था वो इनका और इनकी सिस्टर के नाम से था। मिस्टर एक्स ब्रदर थे, मिस्टर वाई जो है सिस्टर थी, और उन्होंने अपने पैसे को जो है इन्वेस्टमेंट कर दिया, एक फोलियो बना दिया। जब ये फोलियो इनका बन गया तो अब ये सोचते हैं कि हमको इसके लिए अपना दूसरा बैंक अकाउंट खुलवाना पड़ेगा, यही बैंक अकाउंट मेरा काम कर जाएगा। देखिए, आपका जो Joint बैंक अकाउंट जो Joint बैंक अकाउंट्स था, अगर उसमें पहला सिग्नेचर आपका है, पहला नाम, तो आपका यही बैंक अकाउंट काम कर जाएगा। इसके लिए आपको अलग से दूसरा बैंक अकाउंट खुलवाने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो आज के वीडियो में हमने चर्चा की है कि एक फोलियो में कितने होल्डर्स हो सकते हैं, first holder, second holder, third holders. और क्या एक फोलियो में जो सिंगल नाम से उसमें Joint अकाउंट बैंक अकाउंट लग सकता है? लग जाएगा। इसलिए ये साधारण हमने छोटी-छोटी जानकारियां दी हैं। जो लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे पहली बार देख रहे हैं और इसी तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को अवश्य सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोज का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।